शक्करपारे बनाने का हर किसी का तरीका अलग होता है। अगर परफेक्ट मेजरमेंट से किया जाए तो ये हंड्रेड परसेंट परफेक्ट ही बनेंगे। आज मैं आपके साथ शक्करपारे की रेसिपी share करने वाली हूँ। मैंने आज यहाँ पे ना ही baking soda यूज़ किया है, ना ही baking powder, ना ही कि suji, फिर भी ये अंदर से बहुत ही खस्ता बने हैं, आप देख सकते हैं। तो चलिए रेसिपी बनाने के लिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है एक बाउल, उस पर मैं डाल रही हूँ दो कप मैदा, आधा कप शक्कर। मैंने इसे ग्राइंडर में पीस कर बारीक कर लिया था। पीसने के बाद ये आधा कप से ज़्यादा भरती है। अब ऐड कर रही हूँ चुटकी भर नमक। इसमें डाल रही हूँ दो टीस्पून घी। वैसे तो आप यहाँ पे oil भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप घी ही यूज़ करिए। इससे क्या होता है, शक्करपारे अंदर से बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनते हैं। मैं इसे हाथों से ही अच्छे से रब कर लूँगी, अच्छे से मिक्स कर दूँगी। इससे क्या होगा, हमने जो घी डाला था वो मैदा और शक्कर के पाउडर में अच्छे से मिक्स हो जाएगा, बाइंड कर लेगा। मैंने ये अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं थोड़ा सा आटा अपने मुट्ठी में दबा कर देखती हूँ। अगर इसका एक गोला सा बनता है तो इसका मतलब आपने जो दो टीस्पून घी डाला था वो बराबर है। मैंने यहाँ पे एक कप पानी लिया है, थोड़ा थोड़ा करके अब इसमें डाल दूँगी और एक आटा लगा लूँगी। आटा यहाँ पे हमें ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना, ना ही कि ज़्यादा टाइट लगाना है, ये सेमी सॉफ्ट होना चाहिए। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कैसे आटा लगाया है। आप देख सकते हैं आधा कप से भी कम पानी यहाँ पे यूज़ हुआ है। अब मैं इसे ढककर साइड में दो तीन मिनट के लिए रख दूँगी। दो तीन मिनट बाद मैं इसे एक बार फिर से अच्छे से गूंद लूँगी। इस आटे को मैं अब दो हिस्सों में डिवाइड कर लेती हूँ। एक हिस्से को मैं बेलन के सहायता से रोटी जैसा बेल लूँगी। बेलते समय हमें ये ध्यान में रखना है कि हमें इसे ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, ना ही कि ज़्यादा मोटा रखना है। इसकी जो थिकनेस है वो हमें नियर अबाउट आधा सेंटीमीटर तक रखनी है। मैं आपको दिखाऊंगी इसकी थिकनेस मैंने कितनी रखी है। अब चाकू की सहायता से मैं इसे कट कर दूंगी। आप चाहे तो इसे डायमंड शेप में भी कट कर सकते हैं। मैंने इसे स्क्वायर शेप में कट किया है। आपको ये यहाँ पे चिपके चिपके हुए लग रहे होंगे, लेकिन oil में डालने के बाद ये अपने आप ही अलग हो जाते हैं। यहाँ पे मैंने oil गरम करने के लिए रख दिया था। एक छोटा सा टुकड़ा डाल के देख रही हूँ। तेल गरम हो चुका है। हमें इसे ज़्यादा गर्म भी नहीं करना है, ना ही कि ज़्यादा ठंडा रखना है। आप देख सकते हैं कैसे बबल इसमें आ रहे हैं। थोड़ा थोड़ा करके सारे शंकरपारे में इसमें डाल दूँगी।
इसे तलते वक्त गैस की फ्लेम लो ही रखनी है। इसे तलने में बहुत ज़्यादा समय लगता है तो आप जल्दबाजी बिल्कुल भी मत कीजिएगा। थोड़ी देर बाद आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो चुका है, लेकिन हमें और एक शेड चाहिए। थोड़ी देर बाद इसका कलर अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब एक झारे के सहायता से मैं इसे निकाल लूँगी। शक्करपारे तलते वक्त बहुत से लोगों की शिकायत होती है कि ये तेल में बिखर जाते हैं या तो फिर ऑयली हो जाते हैं, तो ऐसा क्यों होता है मैं अभी आपको बताऊंगी। शक्करपारे बनाते वक्त तेल में बिखर क्यों जाते हैं? अगर आपने आटा लगाते वक्त ज़रूरत से ज़्यादा घी इस्तेमाल किया है या फिर baking soda या baking powder ऐसी कोई भी चीज़ ज़्यादा इस्तेमाल की हो तो इसके वजह से भी शक्करपारे तेल में बिखर सकते हैं। शक्करपारे ज़्यादा ऑयली क्यों होते हैं? अगर आटा गूंथते वक्त आपके हाथों को चिपचिपा लग रहा है, यानी कि इसमें थोड़ा सा घी ज़्यादा हो चुका है, या फिर आपने आटा थोड़ा सा ज़्यादा सॉफ्ट लगा लिया है, इसके वजह से भी शक्करपारे ऑयली होने के चांसेस होते हैं। अब सारे शक्करपारे मैं एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेती हूँ। ठंडा होने के बाद आप देख सकते हैं ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन दिख रहे हैं। मैं आपको एक तोड़ के भी बता देती हूँ, ये अंदर से बहुत ही खस्ता दिखाई दे रहे हैं।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ऐसे ही नई नई रेसिपी में और लेकर आने वाली हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।